अगर आपको किसी वजह से कान में दर्ध होता है तो यह बताने की जरूरत नहीं कि कितनी तकलीफ होती है कान में दर्ध होने के कई कारण हो सकते हैं कई बार कान में गंदगी जम जाने से भी दर्ध होता है तो कई बार पानी चले जाने से भी दर्ध होता है कई बार सरदी जुखाम के समस्या भी कान में दर्द होने की शिकायत रहती है कान का दर्द बच्चों से लेकर हर उम्र के लोगों को होता है कुछ घरेलू उपाय से इस दर्द से छुटकारा पाया जा सकता है तुलसी का पत्ता इस दर्द में आराम दे सकता है तुलसी के पत्तों को पीस ले, इसके रस की कुछ बूंदे कान में डाले, तुलसी कान में इन्फेक्शन और दर्द की समस्य से आपको दूर करेगी लेसुन भी इस दर्द में काफी अराम दे सकता है लेसुन की एक या दो कली को तिल के तेल में गरम कर ले, इसे थंडा होने दे, जब ये थंडा हो जाए तो इसकी एक या दो बूंद कानों में डाले, ऐसे करने से फाइदा होगा मेथी के दाने तेल में डाल कर गर्म करें और फिर उसे थंडा होने पर इसे चान लें इसके बाद ये तेल कान में डालें कान दर्द से राहत मिलेगी प्यास का रस भी कान दर्द में असरदार है प्यास का रस हलका गर्म कर लें दो से तीन बून कान में डालें कर दो